इंस्पिरेशनल हाउज और जो कॉम्बिनेशन बनाया गया आजकल की मॉडरन आर्टिस्टिक यहां से आप खोल के इसलिए दिखाता हूँ क्यों आको फुल अपर पर बैकेंड वॉल देखें पुर फाल लाइटिंग होती है ना उस तरीकी बिलेगा अमेजिंग अमेजिंग इंस्पिरेशन होती है घर लेने की और घर ऐसा होना चाहिए कि यार इंस्पार हो जो काम इतना करो ना कि यार घर ऐसा खरीद पाएं तो आज हम लेके आए ऐसा ही आपके लिए पांसुगज का घर घर के अंदर से हम घर की फ्रण्ट ऐलिवेशन की तरफ जा रहे हैं जहां के अंदर से हम घर की बाहर की तरफ जा रहे हैं जिसकी एलिवेशन इतनी प्यारी है कि कोई गुजरेंगा ना घर के सामने से बोलेगा घर बहुत प्यारा बनाया बंदे ने तो ऐसे घर के साथ इंस्पिरेशन आती है आपको की काम इतना करो कि यार मैं ऐसा घर खरीद का वर्क है और जो कॉंबिनेशन बनाया गया ना आज गल की मॉडरन आर्टिस्टिक डिजाइनिंग का जो कल्चर है उस तरीके की डिजाइनिंग है तो एक ऐसा प्यारा सा घर तक्रीबन शपन फूट की चुड़ाई में और नभे फूट गराई में ये पांच सुगल से ज आपका नेम प्लेट आ सकता है तो ये नेम प्लेट आपका भी हो सकता है भॉस खरीदना भी नीचे दिए मुबाइल नबर पे हमें कॉल कीजिए यहां पर आप गुपता वर्मा और जो भी आपकी कास्ट है उसको आप लिख सकते है तो यार वो घर आपके लिए पुकार रह अब इसकी हम फ्रेंट एलिवेशन देखेंगे ड्रोन के साथ क्यूंकि ड्रोन लुक्स बहुत ही जबरदस्त होंगे तो कैसी लगी ऐलिवेशन ड्रोन के साथ दिखी ऐसी ऐलिवेशन कहीं नहीं मिलती आपको मिलती है अब चलेंगे इस घर के अंदर घर के अंदर ही एंट्रेंस के लिए हमने यहां पर विकेट गेट दिया गया है यहाँ पे proper aluminium के साथ बहुत सुंदर profile का areas बनाया गया है जो कि आपका यह सारा movable gate है with remote अब चलेंगे इस घर के अंदर अब को मिलता है beautiful सा courtyard area जहाँ पे आपके घर के अंदर ही चार गाणियां अराम से पाक हो सकती है ऐसा वाला areas है नीचे हमने black grenade का amazing work किया है और जो यह tiling का work है ना जो आपको front elevation से दिख रहा था proper आजकल की futuristic designing light grey और dark black की tiling का combination किया है जिसके ताथ HPL का बहुत ही सुंदर work और आजकल की cylindrical lights जो चल रही है उस तरीकी की designing करके और उपर देखे कितना futuristic designer है यह designer घर आपको मिलेगा amazing amazing look में amazing designer finish के साथ futuristic designing के अंदर यह घर है देखे यह तकरीबन art by art का शीशा लगा हुआ है जो कि security ग्लास है और यहां पर आपको सारे के सारे हम curtains विकरा लगा के दे रहे हैं इसके साथ ही यहां पर यह dual entry का काम है यहां पर top floor को stairs जा रही है यहां से आपको proper top floor पर stairs जाएंगी जहां पर आपके लिए हमने अलग से पार्टी एरिया के लिए जगाए रखें तो चीजें ऐसी बनाई गई है कि यह वंडर्फुल लुक और ऐसी डिजाइनर घर के साथ आज जमाए हैं आप अपने चैनल पर उसके बाद यहां पर दो steps लेती आपका आजाता है है दौर आपका में दौर जहां पर हमने प्रबर इटालियन मारबल जो मिरको सबसे पहली नजर पड़ी इतालियन मारबलत की यहां पर आपकी एव 미안्ध प्रबड़ 一र्य टीग के लिवाज और स्कोनीं प्ले किया गया है落ज फ्र फाइल ल कि आप इंस्पायर ऐसे हो कि घर ना मज़ेदार हो तो ऐसे ही घर के साथ आ जमाए हैं 500 गज का एक घर लेगे जो की एक ब्यूटिफुल और ब्यूटिफुल और ब्यूटिफुल मेरे वर्ड्स खतमों के इसको डिफाइन करते करते एक ऐसा बड़ा सा एरिया कि यार मैं एंटर किया था है यहां से फॉयर एरिया की टरफ से जहां पर आपके यहां पर कलॉक्वाइज मेरे फिरस्ट फ्लोर को ड्रीस जारी है । a को रहा दौ अँद में दिखाेंगे उसके साथ ही यहां से आपके जारी है बहुत ही सुन्द sûr अड फॉयर यहां से हम एंटर क कर सकते हैं उसके साथ ही यहां पर आपकी working में lift है lift के साथ यह घर मिलेगा यहां पर आपका मंदर यहां पर अपर कटलरी एरिया के एरियाज उसके साथ यहां पर आपकी मॉडूल की किछिन एक chef made वाल्नू किछिन उसके साथ यहां पर एक bedroom तो तू बेटरूम नीचे ग्राउन फ्लोर पर, त्री बेटरूम फ्लोर पर और तीन बेटरूम ही आपके टॉप फ्लोर पर तकरीबन एट बेटरूम हाउस है और लक्षरी फील और लक्षरी डिजाइनर खर हो सकता है ना उसरीकी की डिजाइनिंग मिलेगी बास आपको चलेंग के साथ हमने जो प्ले किया गया है विद प्रफाइल लाइटिंग का अमेजिंग वर्फ दिखिए आप घर बना रहे हैं तो ऐसी चीजों से इंस्पायर हो यह कि भहिया चीज ऐसी बनाई है यार नायाब हो अपने आप में नायाब सैनी जी आप चीफ मिनिस्टर बन गया है हर आना के तो नायाब वर्ड भी एक नायाब हो गया है उसी नायाब घर के साथ इंस्पिरेशनल हाउस लिखे आया आपके लिए प्राइम लोकेशन ऑफ पंचकुला के अंदर देखिए यह हमारा पंद्रा बाइपंद्रा का लंबा चौड़ा हमारा ड्रॉइंग रूम है जह के बाद यहां पर बहुत ही सुंदर हमारे सारे के सारे कर्टन जो ओवर हेड तक दे गए हैं जो छुपने वाले कर्टन होते ना उसरीके की डिजाइनिंग बैक एंड वाल देखिए कितनी ही सुंदर हमने यूवर्स के काम के साथ उसको डूकोपेंट में वरकिंग किया हो और यहां पर आपकी बड़ी सी सीजरी आने वाले जो की एक एलिगेंट और अलिगेंट डिजाइनर लुक दे सकती है ग्यारा फूट पर चछत बनींगी है अमेजिंग लूक और अमेजिंग डिजाइनर लुक के साथ ये एरिया जैंग उसके साथ यहां पर ओनेक्स पे यहां से आपको ए रोड के ओपर घर है तो आपको दिख रहा है बॉस की क्या एरियास चल रहे हैं तो मज़ेदार लुक के साथ यह विंडोज का डिजाइनिंग है और बड़ी सी विंडोज जितना आपका नेच्छरल लाइट आएगा आपका घर उतना ही वास्तु फ्रेंडल रहता है कि आपको वाइट कलर अपकी सीलिंग बें होनी चाहिए जो हमने राइट हैंड साइड पर आपकी सीलिंग कर रिखिए न वह सारी सारी बुडन में जहां पर प्रॉपर लाउंच एरिया उसके साथ बड़ा सा LED टीव उनिट आपको नजर आएगा बड़ा ग्रैंट इसा देखिए आपको इंस्पिरेशन दे रहा है घर को बनाने के लिए इटालियन मार्बल जो चम चम कर रहा है उसको प्ले किया वाइट के साथ उपर प्रॉपाइल लाइटिंग और जो मॉडरन एसेसरी चल रही है ना भाइया मुझे लग नहीं रहा है घर के अंदर तो आपको पता लगेगा कि यार यह वाला बाला मेरा लग रहा गया शेफ करते हो तो चीजें ऐसी प्यार भरी उसके साथ ही अटायाच वाश्रूम लगश्री फील में मिलेगा भईया प्यार बड़ा वाश्रूम है यहां पर सुंदर डिजाइनर लुक में यहां पर लौण एरिया मिलेगा कि इससकेटा बड़ा ब्यूटिफुल जाएरिया जहां हमें बहुट प्रफाइल लाइटिंगी इची चाद्र प्ले किया गया है अमेजिंग यहां पर आपके लिए प्रॉपर मंदिर है किसंदर मंदिर है छोटना सा मंदिर जो आपको इसट एक beneficiary काम करता है लोग यहां पे एक powder room भी है उसके साथ ही चलेंगे इसके attached modular kitchen की तरफ जहां पे यहां पे आपका dining area है देखिए कि इतना सुन्दर dining areas है उसको हमने play किया गया यहां पे wooden ceiling के साथ जहां पे बहुत सुन्दर lighting का work है और एक ऐसी modular kitchen जो की आपको प्यार कर देगी मजला मज़ा आ रहा है और मैं इतने बड़े हाथ खोल के इसलिए दिखाता हूं कि आपको प्लापर space का अंदाज़ों भी है मैं 6 foot की height हूं और तगरीवन हमारे हाथ 5 foot तक खुलते हैं तो कितनी बड़ी kitchen होगी दिख रही है आपको यह है पंदरा बैबेस की लबी के साथ यहां पर आपको branded fittings में चिमनी मिलेगी गास मिलेगा उसके साथ यहां पर टिंटेट ग्लास में एरिया उसके साथ यहां पर बड़ी सी आपको पेंट्री एरिया मलते हैं तगरीबन डेट फूड की चुड़ाई पेंट्री जैना उस तरीके का काम ब्लैक और किया गया मज़ेदार लुक आ रहा है नहीं आ रहा है कमेंट सेक्शन में जुरूर बताईगा यहां पर देखिए ड्यूल टैप का का काम एंटिन वाली सेंग का काम तो जो की आजकल मॉडरन चीज़े चल रही है बहुत बहुत गई है इस कीचन के इंदर डबल डोर के फ्र बेड्रूम भया बैक एंड वाल देखिए पूरी की पूरी कवर्ड हमने कर रखी है तगरीबन पंद्रह बैबीस का लंबा चोड़ा बेड्रूम और वाइट कलर की सीलिंग के साथ बैक एंड वाल देखिए और यह कितना ही बड़ा LED TV उनिट है मज़ेदार लुक में आया नहीं आया क्या मज़ेदार लुक उसके साथ ही अटैज हमारा ब्रेसिंग क्लोजेट एरिया बड़ा सा क्लोजेट एरिया जहां पे हमने डूपो पेंट के साथ देखिए सिल्वर कलर का डूपो पेंट क्या प्रफाइलिंग का वर्क कितना सुंदर लुक का रहा है अमेजि टूंट करने जब सुब अनुछ आ घमार इत मैं मैंने लघन आज पाते वह पानी का यहां कि ओटते वहिए एगा यहां से और जगह पानी तो आप होली आप अनुप और अपाओ pierwsze और ब्लाक के अंदर ये प्रॉपर सारका सार इटालियन मार्बल के अंदर ये ग्रिट्स बनाये गए हैं तो ऐसा लुक में वाश्रूम मिलेगा देखिए ये कवर्ड हो जाएगा यहां से पानी पानी आएगा तो आप एक पानी के अंदर रहे पाएंगे उसके साथ यहां पर से डवलू सीट के लिए प्रॉपर स्पेसीज हैं अमेजिंग अमेजिंग लुक में सारका सारी इटालियन मार्बल में लुक है बास तो ऐसा वाश्रूम ऐसी लुक्स ऐसा डिजाइनर घर मिल रहा है आपको टेक्नो कटेंशिल के चैनल पर तो मज़ेदार लुक के साथ इस वेट किचन अलग से हमने बनाई है जहां पर आपकी डीजर के आपको लगा के देने हैं यहां पर आपको प्रॉपर रस्टिक मेंट के साथ यह बैक एंड एरिया मिलेंगे इसके बाद चलेंगे इसकी फर्स्ट लोर की स्टेर्स की तरफ जो की एक अल्टिमेट फिनिश के कैडिस में वीटन और तकरीबहन चार फूट की चुडाई में यहां पर आपकी सारी-सारी-सरी इस यह इचार यह ठीक ए साथ बिल है यहां पर बड़ा सा उप्योंदी है यह घर और फिनिश के साथ एसी फिनिश के साथ यह घर एलगा यहांपर देखें गर्या ओना गरेंगे हैं मजा आजाता है लुक में प्यार भरा लुक है तो ऐसी लुक के साथ आज हम आए हैं एक प्यारा सा घर देख नहीं यहां पर प्रॉपर वर्किंग में इसके फर्स्ट बेड्रूम जो की फ्रेंट एलिवेशन के सामने खुल रहा है एक ऐसा लग्जी फील में बे लगवा देखें कितना सुंदर बेड के साथ यहां पर बैक एंड वॉल देखें प्रॉफाइल के साथ अमेजिंग लुक है बैक एंड वॉल की तग्रीबन 11 फूट के लिए स्पेसिस हैं उसके साथ यहां पर बड़ा सा LED टीव नेट और एक बड़ी सी आपको लोग जो बा चीजे बनाई गी थी जो आपको यहां से ग्राउन फ्लोर से और हमारे ड्राउन से भी दिखी तो ऐसी चीजों के साथ आज हम आये हैं घर देखने उसके साथ ही चलेंगे इसके बड़े से क्लोजेट एरिया की तरफ देखिए बड़ा सा क्लोजेट एरिया आपको नजर रहा है अमेजिंग अमेजिंग में चलेंगे इसके थर्ड और फॉर्थ और फिफ्ट बेड्रूम की तरफ लक्षरी फील में यह भी बेड्रूम है 15-20 का लंबा चौड़ा दमरा देखिए मैं बिल्कुल बैक साइट पे खड़ा हो जाता हूं यहां से ही कैमरा मैं देखिए कितना बड़ा बेड्रूम है आपको अपनी स्पेस का अंदाजा हराम से हो सकता है वाइड एंगल एच्डी कैमरा में जो हम चीज़े बनाते हैं बहुत और अल्टिमेट फिनिश के साथ इसकी वाइड कलर की सीरिंग और टीक प्लाई के अंदर जो हमने काम किया है सिरफ थो यूनिट्स हैं वो सब कुछ लगा के देंगे तो ऐसी फिल में फिनिश में अब चलेंगे इसके फिफ्ट बेड्रूम के अंदर स्पेशियस फिफ्ट बेड्रूम तो अभी घर खतम नहीं है बहुत पिक्चर तो अभी चालू हुई है तो यह हमारा अमेजिंग में पिंक कल अब यहां से आपकी टॉफ फ्लोर को स्टेश जारी है जहां पर आपके लिए हमने टू बेड्रूम ऊपर बनाएगा तो चलेंगे इसके पार्टी एरिया की तरफ जहां पर अपनी पार्टी नग्या करेंगे अपने फैमिली के साथ और अल्टीमेंट फिनिश के साथ अब पार्टी करनी है तो यहां से आपकी स्टेल्स भी आ रही थी ठीक है वो ओपन बिल्कुल लिफ्ट थी वह भी आ रही है देखे कितनी सुंदर सीलिंग डिजाइन है पर फाइल लाइटिंग के साथ जो सीलिंग डिजाइन का लूक आ रहा है अल्टिमेट वाइड कलर के इसी घर में रहा जाओ उसके साथ ही यहां पर आपके टू बेड्रूम और यहां पर यह तो ग्रीबन साथ और आठ बेड्रूम हो गए है ना उसके बाद यहां पर एक बड़ा सा आपके लिए पार्टी एरिया जहां पर आपका मलब होम ठीटर है यहां से आपके लिए प्र तो यह ऐसा घरता कि आपकी सक्सेस ना शोर मचा देगी और कोई घर में आएगा ना बोलेगा कि यार रह तो आप भी रहे हम तो काट रहे हैं तो ऐसे घर के साथ आएते हैं चैनल पर पहली वारा है जाए टेक्नो के देंशन के चैनल पर तो प्लीज सस्क्राइब कर लें आप